Welcome back to my channel. आज हम आप लोगों के लिए बहुत कॉमन सी रेसिपी, Arvi Ghosht की रेसिपी लेके आए हैं, जो बनाना बहुत आसान है, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। इतनी आसान, इतनी टेस्टी रेसिपी अगर आपको बनाना है तो वीडियो एंड तक देखिएगा। चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कुकर गरम कर लेंगे। इसमें हम दो टेबल स्पून ऑयल ऐड कर देंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। ये 300 ग्राम अरवी है। इसको अच्छे से हमने इसके छिलके को हटा लिया था। हाथों में मस्टर्ड ऑयल लगा के इसका छिलका हमने हटाया। फिर नमक के पानी में इसको हम 10 से 15 मिनट डिप किए। तीन से चार बार इसको अच्छे से हम वॉश कर लिए। अब इसको हम फ्राई कर लेंगे। लाइट गोल्डन कलर का हम फ्राई कर लेंगे। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करिए। अब हमने अरवी के दूसरे बॉल में ट्रांसफ़र कर दिया है। अब इसमें हम तीन से चार टेबल स्पून ऑयल ऐड कर देंगे। अब ये टोटल चार टेबल स्पून ऑयल है। एक छोटा सा प्याज हमने रफली से चॉप कर लिया है। कुछ साबुत मसाले हैं, ज़ीरा, दालचीनी, लौंग, हरी इलायची, तेज़पत्ता को हमने ऐड कर दिया है। प्याज को हल्का सा गोल्डन कर लेंगे। प्याज अच्छे से लाइट गोल्डन हो चुका है। ये एक बड़े साइज़ का प्याज का पेस्ट है, इसको भी हम ऐड कर देंगे। एक से दो सेकंड इसको भी सौटे कर लेंगे। बहुत आसान है बनाना, बहुत ही टेस्टी ये बन के तैयार होता है। टू टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, उसको भी हम एक से दो सेकंड सौटे कर लेंगे। हमारे वहाँ तो सबको बहुत पसंद आता है। आप भी बनाइए, आपकी फैमिली में सबको बहुत पसंद आएगा। और हमारे रेसिपी के बारे में अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करिए। आप लोग हमें सपोर्ट करिए। आप लोगों के लिए इसी तरीके से इजी टेस्टी रेसिपी लेके आते रहेंगे। 500 ग्राम मटन हमने ऐड कर दिया। मसाले ऐड करेंगे, नमक वन टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून, नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करिए। टू टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत आसान है बनाना, बहुत टेस्टी बन के ये तैयार होगा। थोड़ा सा हम पानी ऐड करेंगे।
एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तीन से चार विसल में हम कवर करके इसको हम कुक कर लेंगे। चार विसल हो चुके हैं, सारे प्रेशर इसके निकल चुके हैं। गोश्त अच्छे से गल चुका है। अब इसमें हम टू टेबल स्पून दही ऐड करेंगे। अब दही के साथ इसको अच्छी तरीके से हम भून लेंगे। देखिए, गोश्त अच्छे से भुन चुका है, सारे ऑयल ऊपर दिखने लगे हैं। फ्राई किया हुआ भी ऐड कर देंगे, इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ग्रेवी के लिए हम पानी ऐड करेंगे। ग्रेवी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। देखिए कितना फटाफट से ये बन जाएगा। अभी ये कुक होगा दस से पंद्रह मिनट और ग्रेवी ठीक हो जाएगा और भी। अब उसी हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए पानी। नमक मिर्च भी यहीं पे आप चेक कर लीजिए। अब एक विसल हम और ले लेंगे ताकि अरवी भी हमारी अच्छे से गल जाए। एक विसल हो चुका है, सारे प्रेशर निकल चुके हैं। देखिए बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है, देखने में तो मुँह में पानी आ जाएगा। इस तरीके से वीडियो देखिए, आप बनाइए। अगर आपने अब तक नहीं बनाए हैं Arvi Ghosht तो वीडियो देख के आप बनाइए, सभी को बहुत पसंद आएगा। लास्ट में हरी धनिया ऐड करेंगे। अब गर्मा गर्म आपको सर्व करके दिखाएंगे। बहुत अच्छे से ये गल चुका है। देखिए बहुत आसानी से मैश हो रहा है। रोटी चावल किसी के साथ आप इंजॉय कर सकती हैं। आप लोग हमें सपोर्ट करिए, हमारा हौसला बढ़ाइए। आप लोग हमारे वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, प्लीज़ लाइक करिए। आपने हमारे वीडियो को देखा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।